हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं उपसहसंयोजी यौगिक, अर्थात जो आपका संकुल यौगिक है, किसी भी प्रकार का संकुल यौगिक हो उसका हम ऑक्सीकरण संख्या कैसे निकालेंगे। ऑक्सीकरण संख्या बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होता है, क्योंकि आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर में यदि आपसे ऑक्सीकरण संख्या नहीं बन रहा है तो उपसहसंयोजी यौगिक का अर्थात संकुल यौगिक का आप आईयूपीएसी नामकरण नहीं कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। आपको लगभग 10 से 15 यहाँ पर सिखाऊंगा। आप लोग पूरे के पूरे जितने भी आपको उपसहसंयोजी यौगिक सिखाऊंगा उनको आप तैयार कर लेना। साथ ही जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आगे भी रहेंगे मैं बता दूंगा कि कैसे निकाले जाते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। तो आपके लिए पहला यौगिक है प्यारे भाइयों, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ पहला यौगिक है के फोर है। मैं यहाँ पे नामकरण नहीं बताऊंगा, केवल ऑक्सीकरण संख्या निकालने के लिए बताऊंगा कि इस यौगिक में आपको आयरन का ऑक्सीकरण संख्या निकालना है। किसका ऑक्सीकरण संख्या निकालना है? आयरन का। तो देखिए जिसका भी ऑक्सीकरण संख्या निकालना हो उसको लिखते हैं एक्स, ठीक है, उसको लिखते हैं एक्स। अब यहां पर प्यारे भाइयों पोटेशियम कितने जुड़े हुए हैं? चार, और एक पोटेशियम का होता है एक, ठीक है ना। चलिए प्लस यहां पर कितने साइनो समूह जुड़े हुए हैं? छह, और एक साइनो का होता है माइनस वन इक्वल जीरो। इसको कैलकुलेशन करोगे तो चार एक कम चार धन एक्स छः एक कम छः बराबर जीरो, तो एक्स माइनस दो बराबर जीरो, अर्थात एक्स बराबर आपका हो गया प्लस दो। अब यहाँ पर आयरन का ऑक्सीकरण संख्या आ चुका है प्लस दो। अब आप कहोगे कि साइनो कैसे समझ में आ गया, हम तो कुछ समझ ही नहीं पाए सर। ठीक है, तो ये आपका पहला हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूं, जैसे एक दंतुर लिगेंड, एक दंतुर लिगेंड में आप देख सकते हो कि साइनो वन निगेटिव होता है, आइसोसाइनो भी वन निगेटिव होता है, isocyanate one negative, thio isocyanate one negative, इसी प्रकार ब्रोमो, क्लोरो, आयोडो, हाइड्राइडो, ये सभी के सब हाइड्राइड यहाँ पे देखिए वन निगेटिव। अब यहाँ पर आगे आप चलोगे तो इनको याद कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लो। जैसे ईमाइड है, टू यहाँ पर है, ठीक है, टू है, और जैसे आपका सल्फाइड, यहाँ पे सल्फेट है, जैसे पराक्साइड है, सल्फेट है, टू निगेटिव है, सल्फाइट है, ये टू निगेटिव है प्यारे भाइयों। ठीक है, तो ये जो टू निगेटिव है तो इनको हम दो लेके चलेंगे, इनका वन निगेटिव है उनको हम एक लेकर चलेंगे। तो ये एक दंतुर लिगेंड है, कौन से स्टूडेंट? एक दंतुर लिगेंड। ठीक है, तो एक दंतुर लिगेंड आप समझ लें, स्क्रीनशॉट ले लेना या कि बुक में होगा उसे तैयार कर लेना। एक दंतुर लिगेंड के आप वन निगेटिव होगा तो माइनस वन रखोगे, टू निगेटिव होगा तो माइनस टू रखोगे। यदि आपका उदासीन है, जैसे कार्बोनिल होता है उदासीन, जैसे यहां पर मैं आपको दिखा रहा हूं, देखिएगा निकिल है स्टूडेंट और इसके साथ कार्बोनिल समूह जुड़ा हुआ है सीओ, जिसको कार्बन मोनोऑक्साइड और होल फोर। अब मुझे यहाँ पे निकिल का निकालना है तो एक्स करना है, चार कार्बोनिल है और एक कार्बोनिल उदासीन जीरो, कुल मिलाकर स्टूडेंट एक्स जीरो होगा तो कुल मिलाकर एक्स बराबर कितना हो गया जीरो। यहां पर निकिल का ऑक्सीकरण संख्या कितना है जीरो। सिंपल तरीके से इसका ऑक्सीकरण आप निकाल पाओगे। जी हाँ, ध्यान रखना है ना, आपको ये पता होना चाहिए। जैसे O H one negative ion होता है, ओ एच कितना निगेटिव होता है, वन निगेटिव होता है। जहां पे ओ एच रहेगा तो वन निगेटिव करेंगे। क्लियर, इतना समझ गए ना। और यौगिक देखते हैं, कई सारे यौगिक करेंगे, बस वीडियो को अंत तक देखते चलो, आप सिंपल तरीके से समझ जाओगे। जैसे आपके पास यहाँ पे सोडियम दो है और केंद्रीय धातु परमाणु सिलिका है, केंद्रीय धातु परमाणु का ही हम ऑक्सीकरण संख्या निकालते हैं। क्लियर, इसमें हमको किसका निकालना है स्टूडेंट, सिलिका का। किसका निकालना है, सिलिका का। अब देखो जिसका भी निकालना होता है उसके लिए हम प्लस वन करते हैं। क्या करते हैं, प्लस वन। जैसे सिलिकॉन का निकालना है प्लस सॉरी एक्स करते हैं। सोडियम दो है तो एक सोडियम का प्लस वन होता है, ठीक है, प्लस यहाँ पर फ्लोरीन छः है लेकिन एक फ्लोरीन का माइनस वन होता है, इक्वल जीरो। कैलकुलेशन करो, एक्स छः कम छः और ये दो एक कम दो इक्वल जीरो, तो यहाँ x minus four equal zero, तो प्यारे भाइयों एक्स बराबर आ गया प्लस फोर, एक्स बराबर आ गया प्लस फोर। यहाँ पे आ गया ऑक्सीकरण संख्या सिलिकॉन का। पूरे कराऊंगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है, बस वीडियो को अंत तक देखते चलो, आपको ऐसा लगेगा कि जिंदगी में कभी भूलना ही नहीं है। जैसे मैं यहाँ पर करा रहा हूँ, लिथियम, ठीक है, एल्यूमिनियम है आपके पास और हाइड्रोजन की संख्या फोर है। यहाँ पर हाइड्राइड है प्यारे भाइयों, क्या है, हाइड्राइड है। देखिएगा कैसे निकालेंगे। लिथियम का होता है प्लस वन, कितना होता है, प्लस वन, ठीक है, प्लस वन। अच्छा, एल्यूमिनियम का हमको निकालना है, हाइड्राइड का माइनस वन होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा प्यारे भाइयों चार गुणे माइनस वन इक्वल जीरो, यानी एक एक कम एक धन एक्स, चार एक कम चार बराबर जीरो। यदि इसको कैलकुलेशन करें तो एक्स माइनस चार में घटाओगे तीन बराबर जीरो, तो एक्स बराबर होता है प्लस तीन, एक्स बराबर कितना होता है प्लस तीन। ये हो गया आपका प्यारे भाइयों किसका, एल्यूमिनियम का। जिसका भी निकालना है उसको एक्स के बराबर रखकर हम किसी भी प्रकार से निकाल सकते हैं। सिंपल, अभी आपको बहुत सारे कराऊंगा, आप वीडियो को अंत तक देखते बस रहो, क्लियर तरीके से मैं आपको समझाऊंगा ताकि आप लोग कभी भी इसे भूल ना पाओ प्यारे भाई, ठीक है। ऑक्सीकरण संख्या निकालते आपसे बनेगा ही बनेगा, चाहे आपको जितना, जैसे देखिए यहां पर मैं लेके चलता हूं, पोटेशियम है, केंद्रीय धातु परमाणु में प्लेटिनम है, क्लोरीन के तीन अणु हैं और अमोनिया है, ठीक है, ये हो गया। इसका निकालो, इसमें प्लेटिनम का निकालना है, किसका निकालना है, प्लेटिनम का। चलो निकाल कर दिखाओ प्लेटिनम का। तो पोटेशियम का प्लस वन होता है, प्लेटिनम का आप एक्स मान लो, क्लोरीन तीन है और प्यारे भाइयों एक क्लोरीन का माइनस वन होता है, और यहाँ पर जो अमोनिया है वो उदासीन है तो जीरो कर दिए, इक्वल जीरो के बराबर करना है तभी तो आप निकाल पाओगे। तो एक धन एक्स तीन एक कम तीन बराबर जीरो, यानी एक्स माइनस दो बराबर जीरो, तो प्यारे भाई एक्स बराबर आ गया प्लस दो, है ना, ऑक्सीकरण संख्या आ गया प्लस दो, ठीक है। अब मैं एक और यौगिक दूंगा जिसमें घात के रूप में आयन रहेंगे। अब आयन की स्थिति में क्या करते हैं प्यारे भाई, तो आयन की स्थिति में बराबर में इसको लिखते हैं क्या, आपका जो भी आयन रहता है उसको अपन किसके बराबर कर देते हैं, बराबर के कर देते हैं। जैसे आपके पास यौगिक है, यहाँ पे जेड एन है, इसके साथ लिगेंड जुड़ा हुआ है एन सी एस, ठीक है, और यहाँ पर होल फोर और फिर टू निगेटिव है। क्या है प्यारे भाई, टू निगेटिव। इसका आपको निकालना है, तो देखिएगा कैसे निकालोगे ना, बड़ा ही सिंपल है, बस हो सकता है कि आपसे ना आ रहा हो। देखिए किसका निकालना है, जेड एन का, तो एक्स कर देंगे, इनका माइनस वन होता है लेकिन चार के कारण माइनस वन, अभी यहां तक जीरो करके करते थे, लेकिन यहाँ आयन है ना तो माइनस टू करके करना है, तो x minus four equal minus two, ठीक है। अब ये माइनस है उधर जाके प्लस हो जाएगा, तो प्लस फोर माइनस टू यानी चार में दो घटा दो प्लस दो आ गया, यानी x बराबर प्यारे भाइयों प्लस दो, x बराबर कितना आ गया प्लस दो। सिंपल तरीके से आप कर पाओगे। Z N N C S का होल फोर टू निगेटिव है, कंप्लीट, इतना समझ गए। अब मैं आपसे एक दे रहा हूं, आप सिंपल तरीके से करना है ना, यदि नहीं बनेगा तो मैं बताऊंगा ही। जैसे आपके पास कैडमियम है और यहाँ पे दे के रखा है एस सी एन का होल फोर फिर टू निगेटिव, सिंपल है, सेम आएगा, कर पाओगे कि नहीं, सीधा आप कर दो, चार में दो घटा दो, दो आएगा, है ना, तो यहाँ पर प्लस दो ऑक्सीकरण संख्या, ऐसे ही आप सिंपल तरीके से भी कर पाओगे, है ना। तो कितने हो गए, पांच से छह हो गए, और एक आध दो देखते हैं थोड़ा सा लेंदी, तो इसका निकालिए आप लोग, है ना, इसका आपको निकालना है। जैसे यहाँ पर मैं कह रहा हूँ पोटेशियम का एक होता है, कोबाल्ट का निकालना तो एक साइनो का माइनस वन हो गया, ये उदासीन है और ये प्लस वन हो गया, इक्वल जीरो। देखिए ये कट गया, क्लियर, ये कट गया यहाँ पर, और ये जो आपका वन बच रहा है ना ये पक्षांतर होगा, तो x बराबर इधर जाकर के कितना हो जाएगा भैया, एक हो जाएगा, यानी यहाँ पर ऑक्सीकरण संख्या एक आएगा। और यदि यहाँ पे दो होता तो फिर ऑक्सीकरण संख्या दो आता, ठीक है ना। ये ऑक्सीकरण संख्या देखिए, जब अपन वहां पर ये माइनस वन आएगा, लेकिन वहां पर स्टूडेंट ऐसा लिखते हैं, रोमन अंक से दर्शाते हैं, तो वन को माइनस में कभी नहीं करेंगे, जो भी आएगा तो रोमन अंक के रूप में करेंगे, क्लियर। अब इसी प्रकार अगला आपके लिए है, इसको आपको सिंपल तरीके से करना और बताना है कितना है। तो देखिए कोबाल्ट का हमने एक्स मान लिया, कार्बोनेट टू निगेटिव होता है, है ना, उदासीन है ये, तो तीन गुणे जीरो करेंगे, कोई मतलब नहीं। क्लोरीन का माइनस वन होता है, इक्वल कर दो जीरो।
जब इसको कैलकुलेशन करोगे तो x माइनस दो ये जीरो, कोई मतलब का नहीं, माइनस वन इक्वल जीरो है ना, तो x माइनस तीन बराबर जीरो, तो आपका आएगा x बराबर प्लस तीन, यानी यहाँ पे रोमन संख्या में तीन यहाँ पे ऑक्सीकरण संख्या यूज करेंगे। अब ये मैं क्यों करा रहा हूँ, क्योंकि जब भी आईयूपीएसी नामकरण अभी इसके आगे ही पढ़ाऊंगा तो वहां पर बहुत ही ये इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग फिर कंफ्यूज होगे कि सर कहाँ से आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा है। हालांकि मैं वहाँ भी कराऊंगा स्टूडेंट, लेकिन आप अच्छे से समझते चलो, है ना। पार्ट वन बनाऊंगा, पार्ट टू बनाऊंगा, आप चिंता नहीं करना। आई आईयूपीएसी नामकरण का एकदम विधिवत सिंपल तरीके से आपको समझाऊंगा। तो ये यहाँ पे आज मतलब ऑक्सीकरण संख्या आप लोगों ने निकालना सीख लिया, दस मैंने करा दिया, और इसके आगामी समय में जो भी रहेगा तो कराता रहूँगा स्टूडेंट, है ना। और ये अभी मैं आपको समझने के लिए कराया हूँ कि कैसे करना होता है। अब इसके लिए आपको एक दंतुर, बहुदंतुर, धनात्मक, ऋणात्मक लिगेंड को याद करना पड़ेगा, तो याद कर लेना, बुक से याद कर लेना। हालांकि मैं प्रोवाइड कराऊंगा आईयूपीएसी नामकरण के साथ। हालांकि यहाँ पर भी एक दंतुर ऋणात्मक लिगेंड है जिनको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और याद कर सकते हैं। ये अभी मैंने यहाँ पे लिखा है, तो इसको आप लोग एक दंतुर ऋणात्मक लिगेंड है देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लें। सभी के सभी ऋणात्मक है, ध्यान रखना, सभी के सभी ऋणात्मक है, कोई धनात्मक नहीं है, ठीक। इसके आगे बढ़ा दें इसको, सभी के सभी ऋणात्मक है। जहां पे वन निगेटिव है तो वहां वन रखते हैं अपन, और जहां टू निगेटिव है तो आईयूपीएसी नामकरण कर, करते समय ऑक्सीकरण संख्या निकालने के लिए माइनस टू का प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार से आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। जी हाँ, इसका यदि नोट्स परचेस करना है आपको तो मात्र सौ रुपये में छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट कर लीजिए और नोट्स ले सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।